हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें काईशा बेहत ही खूबसूरत और लंबे घने बालो वाले लिड़की थी खूबसूरती के साथ ही वो पढ़ने लिखने में भी काफी तीस तरार थी लेकिन वो जरूरस से काफी ज्यादा सोचा करती थी जब वो अपने कमरे में बैठी हुई पढ़ रही होती है तब ही उसकी मा उमा वहां आकर बोलती है काईशा बीटा चल खाना खाले फिर उसके बाद जितना मर्जी पढ़ ले न आप चलो मैं दो मिनिट में आती हूँ मैं तुझे अच्छे से जानती हूँ और तेरे दो मिनिट को भी इसलिए ये किताबे बन कर और मेरे साथ चल पहले खाना खाले फिर जितने मर्जी पढ़ाई कर लेना इतनी टैंशन मत लिया गर अपनी मा उमा के बोलने पर काईशा नाश्टे की टेबल पर बैठ जाती है जिसके बाद सभी खाना खाते हैं और काईशा बोलती है मा आपने फिर से ये फीकी से सबजी क्यों बनाई है अरे क्या बोले जा रही है इतना नमक तो है अब क्या तेरे मुँमे टाटा सॉल्ट के फैक्टरी खोल दू मा मैं नमक की बात नहीं कर रही हूँ आपने याँ जरा सबी चटपटा खाना नहीं बनाया मुझे वो अचार वाले डबा दो बिल्कुल नहीं लेकिन क्यों बहुत मिर्च मसाले खाने लगी है अरे इतना मिर्च मसाला खाएगी तो तेरे बाल पक जाएंगे मुझे अच्छे से मालुम है कि तुझे तेरी मा के हाथ का बनाया हुआ खाना बेस वात क्यों लग रहा है अब मैं इस बार तुझे एक भी पैसा एक्स्ट्रा नहीं दूगी ताकि तुझे बाहर जाकर वो कच्रा न खा सके मां बर्गर सैंड्विच को कच्रा कोन बोलता है किपने टेस्टी होते हैं वो कि बेज़ती मत करो वो जंग फूर किसी कच्रे से कम थोड़ी न है पता नहीं तुझे वो बेस वात खाना खाने में क्या मज़ा आता है अरे ये सब खाती रहेगी तो तेरे बाल, रंग, रूप सब खराब हो जाएगा काईशा अपनी मा की बातों को अनसुना करकी टाल देती है और रेडी होकर कॉले जाती है जहां वो अपनी सहेलियों से बाते करती है तब ही कविता बोलती है काईशा, सच लहूं तो मैं फैन हो गई हूँ किस की होए? तेरे इन लंबे काले घने बालों की यार काश मेरे भी बाल तेरे जितने लंबे होते अरे तूने लंबे होने देगी तब ही तो होंगे मतलब देख तू आए दिन ये बेक आर्सी कटिंगे करवाती रहती है और जब भी तेरे बाल जरा से भी बढ़ते है तो फिर से उन पर कैची चलवा देती है तो इससे तो अच्छा है कि जो है उसी में खुश रहे इसकी इतनी तारीफ मत किया कर देख कैसे भाव खाने लगी जरा सा बोल दो कि कॉलेज में सबसे इंटेलिजेंट है तो खुद को अलबर्ट आइंस्टैन सबजने लगती है अगर तुम दोनों का लेक्चर खतम हो गया है तो क्लास चले आज पोल्टिकल का लेक्चर है लेट्स गो इतना कहकर तीनों क्लास अटेंट करते हैं और थोड़ी ही देर बाद तीनों अपने घर आती है अगले ही दिन काईशा एक बार फिर कॉलेज के लिए रेडी हो रही होती है काईशा को देखकर उसकी दोनों सहेलिया मन ही मन खूब जलती है तभी पायल की नजर काईशा के सफेद बालो पर पड़ती है और वो बोलती है अबे ये क्या सीन है ओई कवीता ये देख अबे ये तो सफेद बाल है अब तो इसके रेटायर्मेंट पक्की इसे तो जवानी में ही बढ़ापा आगया जूट बोल रही हो दोनों ठीक है फिर तो घर जा कर दे अगर तेरे सर पे सफेद खेती ना नजर आए तो कही हो अरे वक्त बरबाद करने से अच्छा है तो पैंशन के लिए अपलाए कर बढ़ापे के पैसे तो आएंगे अपने सफेद बालों का मजाग उठता देखकर काईशा बुखलाई हुई घर आती है और अपनी मा से बोलती है मा कहा हो आप जल्डी बाहर आओ अरे क्या हो गया घायल शेरनी की तरह क्योदाहार रही है मा, जरा मेरे बाल देखना, अरे अच्छी लग रही है, बाल क्यों देखू, मा देखो तो पहले काईशा के कहने पर, उमा उसके सफेद बालों को देखकर चौकते हुए बोलती है काईशा को अपनी सफेद बालों का विश्वास नहीं होता, जिसके बाद वो बातरूम में जाकर हेवोश करती है और उसकी ये हरकत देखकर, उसकी मा उमा चौकते हुए बोलती है अरे पागल हो गई है क्या, ये क्या करे जा रही है, अरे तेरे बाल सफेद हो गए है, दोने से ठीक नहीं होंगे लेकिन क्यों मा, तुझे मैंने लाखो बार समझाया था, कि पढ़ाई की इतनी चिंता मत लिया कर, और ये जंग फूर मत खाया कर लेकिन मजाल है, जो तु मेरी बात मान ले, अब इतनी जरासी उमर में तेरे बाल सफेद हो गए मा, अब मेरे बाल ऐसे ही रहेंगे क्या, नहीं बेटा, तु एक काम कर, रोज सुबार करना अपने नाखुन रगड़ा कर, फिर देखियो, तेरे बाल फिर से काले हो जाएंगे, और तब तक तो चोटी बना ले काईशा अपनी सफेद बालो को छुपाने के लिए, फटा-फट चोटी बना लेती है, वक्त बीटता जाता है, और अपनी मा की कहे अनुसार, काईशा हर वक्त अपनी नखुनों को रगड़ती, और अपने बालो की तरफ देखती, एक दिन काईशा अपनी मा से बोलती है मा देखो न, मेरे सफेद बाल काले हो रहे है क्या? उमा उसके बालों को देखती है जो की और ज़्यादा सफेद हो चुके थे उमा अपनी बीटी की हरकतों के कारण उसे जूट बोलती है हाँ हो रही है अपनी मा की बात काईशा को जूट लगती है और उसी वक्त वो अपनी चोटी खोलती है तो उसके बाल अब और ज्यादा सफेध हो चुके थे ये देखकर वो चौंक जाती है और बोलती है ओ नो ये नहीं हो सकता मेरे बाल पूरी तरह सफेध हो गए है इसका मतलब आप मुझे जूट बोल रही थी बेटा अगर मैं तुझे बता देती कि तीरे बाल और सफेध हो गए है तो तू तो टेंशन लेने लग जाती अरे टेंशन तो होगी ना आपके बाल इस उम्र में भी काले हैं और आपके बेटी के सफेध होते जा रहे हैं काईशा ये बोल ही रही होती है कि तब ही उनकी पडोसन छबीली सफेध खुले बालों को देखकर गलत फैमी का शिकार होते हुए बोलती है हाई देया लागत है उम्रा के माई आईल है गोर लागत है अम्मा जी हम दोहर बिटिया के सहेली है आशिर वाद देव हमको कि हम फले फूले वैसन आप मूग उमा के काये खड़ी है अरे छबीली आंटी ये क्या बोले जा रही हो अरे उमा के माई हमके सठियाई लागत है कुल केश सफेध इका हुआ है और हमके आंटी बुलावत है छोड़ो मेरे पैर छबीली आंटी मैं हूँ कायशा यह वाँ जानल पहिचानल लागत है कहां सुने है कायशा के बोलने पर भी छबीली टस से मस नहीं होती और बोलती है जब तक आशिरवाद नहीं दिये अमा जी हम तो हर गोर नहीं छोड़िये और ये चेहरा का है चुपावत हो कायशा की बार बार बोलने पर भी छबीली ढीटो की तरहा खड़ी रहती है जिस कारण कायशा उसी धक्का देती है और छबीली बोलती है हाई दया ये तो कायशा बिटिया है तुहार बाल भरी जवानी में सफेद कैसन हुई गवा तो उसे जवान तो तुछा रम्मा लागत है चुप करो आप बताओ आपको कैसा लगा मेरा आशिरवाद है हमार कमर तोर दी फुटबॉल के जैसन उचाल के है राम अब हम पूरा मुहला के चीक चीक कर बता दे कि उमा के बैटी के कैस भरी जवाने में सफेद हुई गवा है बुझाईल छबीली के जाने के बाद काईशा अपना पर्स लेकर पारलर जाती है और अपनी सफेद बालों को दिखाते हुए बोलती है क्या आप मेरे इन सफेद बालों का कोई सोलूशन बता सकती है क्योंकि मेरे बाल मुझे पहले की तरह काले चाहिए आपको जितने पैसे लेने हैं लेलो लेकिन मेरे बालों को काला कर दो अपर ब्लैक नहीं ब्राउन हेल ही परफेक्ट लगेगा सजेशन देना मेरा काम था बाकि आप जैसा चाहेंगी मैं आपका हेर कलर पैसा कर दूँगे ठीक है भूरे कर दो लेकिन एक भी बाल सफेद नहीं दिखना चाहिए पालर वाली की बात सुनकर वो कन्वेंस हो जाती है जिसके बाद वो उसके बालो को हाईलाइट करके भूरे कलर के बालो में बदल देती है और हेर कलरिंग का प्रोसेस खत्म होने के बाद उसके बालो के अकॉर्डिंग उसको शैंपू भी सजेस्ट करती है और काईशा अपने भूरे बालो को देख कर खूब खुश होती है जिसके बाद वो कॉले जाती है जहां उसकी सहेली कविता बोलती है वाओ ओ यार तु तो छा गई ये भूरे बाल तेरे उपर बहुत जज रहे है बहुत अच्छी लग रही है तू अब बे रहने दे वरना ये फिर से साथ बे आसमान पर पहुँच जाएगी पगली तू देखती रही हो जैसे पहले इसके काले बाल सफेद में बदलेते वैसे ही ये भूरे बाल भी कुछ दिनों बाल सफेद बाल में बदल जाएंगे वोग बीटता है और कुछ महीनों बाद काईशा की बाल फिर से सफेद होने लगते हैं जिसे देखकर उमा बोलती है काईशा बिटिया पार्लर में जो कलर करते हैं उसमें कितने गैमिकल होते हैं वो कितने हानी कारग होते हैं मेरी बात मान, तू अपने बालों पर ब्राउन महंदी लगा ले, उससे तेरे बालों को कोई नुकसान भी नहीं होगा और तेरे बाल चमकदार भी रहेंगे हाँ ये सही आइडिया है इससे मेरे बाल भी सुन्दर रहेंगे भूरे चमकीले भी रहेंगे और पैसे भी जादा नहीं लेगेंगे अपनी मा उमा की बाद कायशा को एकदम सही लगती है जिसके बाद वो अपने सफीद बालों को ढखने के लिए पालर ना जाकर घर की होम रेमिडी से ही ब्राउन नेहा महंदी को कौफी में मिक्स करके लगाती है और साथ ही वो अपने भूरे बालों को सिल्की रखने के लिए उसमें एक दही इत्यादी भी लगाने लग दी है और इस तरह कायशा अपने भूरे बालों के साथ अपनी जिन्धिगी खुशहाल तरीके से जीती है अनिकेत अपने महले का सबसे ज्यादा स्मार्ट लड़का था जिसको खुद पर और अपने घने बालों पर बहुत घमण था अनिकेट अपने आगे किसी के भी नहीं चलने देता था और लोगों की कमी का मजाग बना कर उन पर खूब हसा करता था पर ये क्या दीरे दीरे अनिकेट के बाल जड़ने लगे थे जिन पर उसे इतना ज्यादा घमन था वो उसके सर से अपने आप निकलने लगे थे देखते ही देखते उसके सारे सर के बाल गायब हो गए थे और सिर्फ कुछ ही रह गए थे अब उसके सर पर कम बाल होने की वज़ह से लोग उसे देखकर उसका मजाग उड़ाने लगे थे और अपना मजाग बनते देख वो अपने पिता विश्वनात से एक दिन बोलता है अरे बेटा पर हमने क्या किया तुम कहो तो हम कल से तुमारे सामने ही नहीं आएंगे बापू हम बड़े परिशान हो गए हैं सब हमारे कंचेपन का मजाग बनाते हैं तुम ही बताओ क्या करें हम विश्वनात उसको बहुत सारे आइडियास देता है कभी वो अपने सर पर घी लगाता तो कभी चावल के पानी से अपना सिर धो लेता तरह तरह के तेल अनिकेत वो हर नुसका अपनाता जिससे उसके सर पर बाल आ सके पर उसके सर पर बाल नहीं आते वो यूट्यूब, गूगल, तांत्रेक, पंडिच सबसे पता करता है कि कोई चीज तो ऐसी होगी जिससे उसके बाल आ जाए ऐसे ही एक दिन अनिकेत अपने फोन के इंस्टाग्राम पर एक रीमा नाम की बहुत ही ज्यादा बड़ी मॉडल लड़की की रील्स देख रहा होता है कि तभी वहां उसका दोस्त अफतार आ जाता है अपने दोस्त की हेल्प करने के लिए अफतार उसको एक जाने माने डॉक्टर के पास ले जाता है जिसका नाम होता है बाला बाला को देखते ही अनिकेत की हसी निकल जाती है और वो जोर जोर से हसकर बोलता है अब एक क्या मजाग दिखाने के लिए लाए हो हमें यहाँ जिसके खुद के सर में खेती नहीं है वो हमारे सर पे जंगल लगाएगा बाला जी, मुरा मत मानना तुमारे नाम के शब जितने भी बाल नहीं है तुमारे सर पे जी हमारी छोड़िये जनाब हम अपने गंजे के साथ खुश है ना खुश तो आप है और आप जैसे पता नहीं कितने अपने सर पर हम बाल ला सकते हैं पर हमें लाना नहीं है क्योंकि हमारी पीवी को हमारा गंजापन पसंद है डॉक्टर की बात सुनकर उसकी हसी बंध हो जाती है और वो डॉक्टर से बात करने में बिजी हो जाता है तभी डॉक्टर उसकी सर पर बाल लाने का पूरा प्रोसेस और हेर ट्रांस्प्लांट का खर्चाओं से बताते हैं जो की पूरे पांच लाग का होता है इतनी बड़ी प्रक्म सुनकर अनिकेट तुरंट मना कर दीता है और वहां से गुस्से में जला जाता है। अवतार उसको काफी समझाता है जिस पर अनिकेट बोलता है अनिकेत रीमा से फर्स्ट मिटिंग के लिए निकल जाता है, वो भी नकली बाल लगा कर, दोनों का मिलना जुलना एक दूसरे से शुरू हो जाता है, और धीरे धीरे रीमा भी अनिकेत को उसकी तरह ही प्यार करने लगती है, कुछी दिनों बाद अनिकेत रीमा को अपने घर वालों से मिलवा देता है, और कुछी समय में उन दोनों की शादी हो चाती है, शादी की पहली रात को रीमा एक मॉडल के पिक इंस्टाग्राम पर देखती है, और हसते हुए अनिकेत से बोलती है, अनिकेत इस कपल को देखो, मैं इस मॉडल को जानती हूँ, हमने एक साथ काम किया था, पर इसके गंजे पती को तो देखो, मुझे तो समझ नहीं आता कि इतनी अच्छी मॉडल होके इसने इस गंजे के साथ शादी कैसे कर ली? अगर हमारे सर पर भी ऐसे दूरे बाल होते तो? अरे कैसे बाते कर रहे हो? मुझे तो तुमसे ज़्यादा तुम्हारे इन घने काले बालों से प्यार है. इतना बोलकर रीमा उसे हक कर लेती है और किस करना शुरू करती है? थोड़ी देर बाद अनिकेत उसको खुद से दूर करके सो जाता है. रीमा एक अच्ची बहू की तरह अपने ससुराल की सारी जिम्मेदारिया निभाती है और अपने मॉडलिंग करियर पर भी ध्यान देती है. लेकिन वो कहते हैं न दोस्तों कि सच छुपाय नहीं छुपता क्योंकि जूट के पैड नहीं होते और एक दिन सच सभी के सामने आ ही जाता है. वेल, कुछी दिनों के लिए रीमा अपने माई के जाती है और उसके जाते ही अनिकेत अपनी विग निकाल देता है. और तभी रीमा अपना सामान लेकर घर में आते हुए बोलती है. अब मैं कुछ दिनों बाद घर जाओंगी, घर पर कोई नहीं है. तुम्हारे बाल कहा गए, तुम इतने दिनों से मसे जूट पूर रहे थे, तो ये है तुम्हारी असलियत, मैं जा रही हूँ तुम्हारी जिंदिगी से. अनिकेत उसे रोकने की तमाम कोशिश करता है, पर रीमा नहीं मानती और वहाँ से जाने लगती है. उसके वापस जाने के बाद अनिकेत रीमा को बहुत सारे कॉल्स करता है, मेसेजिस करता है पर रीमा किसी का भी जवाब नहीं देती और अपना मौफ उलाकर अपने माईके में बैठी रहती है इसके माता पिता भी उसे समझाने की बहुत कोशिश करते हैं पर वो किसी की बात नहीं सुनती चुक चाप बस वो अपने मोडलिंग करियर पर ही फोकस करती है दिन ऐसे ही बीटते जाते हैं और रोमा का मन अब उदास रहने लगता है वो निकेट से बात तो करना चाहती थी प उसका गुसा साथवे आसमान पर चड़ जाया करता ऐसे ही एक शाम रीमा पार्क में बैठी होती है और अपने चारो तरफ देखती है पार्क में उसे बहुत सारे कपल्स बैठे हुए नजर आते हैं तब ही उसको उस मोडल की याद आती है जिसने एक गंजे आदमी से शाद बहुत ही ज्यादा गंजा होता है लेकिन फिर भी उसकी वाइफ अपने पती को बहुत प्यार करती है और उसके साथ बहुत खुश है उसे देखकर प्रेमा को अपनी गलती का एहसास होता है और उसे महसूस होता है कि असली खुशी अनिकेत के बाल नहीं बलकि उसका प्यार है यह सोचते ही उसकी आंखें आसों से भर जाती है और वो अगले ही सुभा जल्दे से अपना सारा सामान पैक करके अनिकेत के पास पहुत जाती है और उसे जोरों से गले लगा लेती है जिसकी बाद वो बोलती है अनिकेत मुझे तुमसे प्यार है तुम्हारी बालों से नहीं आज मुझे समझाया कि उस मौडल ने उस गंजे से शादे क्यों की थी क्योंकि उन दोनों के अंदर प्यार था वो प्यार एक दूसरे के दिल से करते थे ना कि उनके जिसम और बालों से और तुमने अच्छा किय जो मुझे पहले सच नहीं बताया शायद अगर तुम मुझे पहले सच बता देती तो मैं यहाँ कभी खड़ी ही नहीं होती और ना तुम्हारी साथ होती I'm sorry, मैं अब कभी तुम्हें छोड़ कर नहीं जाऊंगी Thank you, Reema आज तक हमने खुद को इस हकिकत के साथ नहीं अपनाया था शायद इसलिए तुम्हें भी सच नहीं बता पाए पर अब हमें खुद से प्यार है, तुमसे भी जादा हम अपनी असलियत को अपना रहे है, Reema हम जैसे हैं, अब वैसे ही रहेंगे नहीं लगाते हम ये विग मुझे भी तुम और तुम्हारा ये गंजा सर बहुत पसंद है और एक बात कहूँ, तुम इन कम बालों में भी ना बहुत अच्छे लगते हो, सच्छी उन दोनों के बीट सब कुछ ठीक हो जाता है और आप बिना विग लगाए, अनिकेत अपनी पतनी रीमा के साथ रहता है और दोनों पती पतनी अपनी आने वाले जिन्दगी को खुशी-खुशी इन्जॉय करते हैं और एक साथ रहने लगते हैं सलोनी एक बहुत ही सुन्दर लड़की थी स्वभाव से भी वो बहुत ही ज्यादा मजाक्या किस्म की थी उसको हर चीज़ पर डबल मिनिंग बात करने की आधत थी ऐसे ही एक दिन सलोनी अपने बॉइफ्रेंड आयुश से फोन पर बात कर रही होती है और तभी आयुश उससे कहता है यार कब तक ऐसे चुप चुप कर मिलेंगे और बाते करेंगे हम अच्छा तो क्या करें फिर हाँ यार अब रहा नहीं जाता तुम्हारे बिना अच्छा वो सब छोड़ो ना चलो आज कुछ तुफानी तुफानी बाते करते है तुफानी, बोलो-बोलो, जल्दी बोलो ये सुनते ही तुम्हारे खड़े हो गए होंगे न अरे कान बाबा, अभी तब तो सुन नहीं रहा था जब मैं इतना कुछ बोल रही थी बोलो-बोलो तुम्हें क्या लगा था वैसे? पर मुझे लगा कि खेर जाने दो तुम्हें बी, चप-चाप सोजाओ, गुड़ नाइट ऐसे ही समय बीत ता जाता है और आयुश सलोनी की डबल मेनिंग वाली बातों से बहुत परिशान हो जाता है वो हमेशा से उसे समझाता था पर सलोनी की कान पर जून तक नहीं रेंगती थी और वो अपनी इस आदर पर कायम रहती थी ऐसे ही एक दिन सलोनी और आयुश दोनों पार्क में मिलते हैं जहां आयुश उससे बोलता है बेबी, आज कितना अच्छा मोसम है चलो कहीं अच्छी सी रोमेंटिक जगे जाते हैं आयुश तुम्हारा गिर गया कहां और क्या गिर गया अरे देखो ना वो कब से नीचे गिरा हुआ है आयुश यहां वहां देखने लगता है तब युश सलोनी उससे कहती है तुम्हारा दिमाद बेवकूफ नीचे गिरा हुआ है तुम अपने हर कुछों से बास दी आने वाली है ना अच्छा जी ऐसे ही कुछ समय बाद सलोनी और आयुश एक दूसरे से शादी कर लेते हैं और आयुश उसे अपने घर ले आता है जहां उसकी मा निम्मो उन दोनों का स्वागत करती है तभी सलोनी निम्मो से बोलती है माजी मैं आपके छूना चाहती हूँ है नया क्या छूना चाहती है तुम हो आपके पैर माजी पैर छूना चाहती हूँ आपके तो छू ले ना मना किसने किया है सबी अंदर आ जाते हैं और ऐसे ही हसी खुशी समय बीथता जाता है और एक रात आयूश सलोनी से बोलता है सलोनी, I love you यार क्या बात है, I love you से काम नहीं चलेगा गिफ्ट लाए है तो बताओ फिर हाँ ना, ये देखो वाओ, ये कितना सुन्दर है I love you यूटू आयूश I love you यूटू से काम नहीं चलेगा आच्छा जी वाओ, कितने सॉफ्ट है क्या सॉफ्ट है? अरे, तुमारी कमर तुम्हें क्या लगा? कुछ भी तो नहीं अरे, अरे, बोलो ना देखो, गुद गुदी मत करो उमरना मेरा यहीं हो जाएगा क्या? मूड खराब, और क्या? अरे, बेबी, ऐसे कैसे मूड खराब होने दूँगा? दोनों एक दूसरे कोल गले लगा लेते हैं और एक दूजे के प्यार में खो जाते हैं ऐसे ही समय बीत आ जाता है और सलोनी, पूरे घर की जिम्मेदार यहां अच्छे से निभा लेती है ऐसे ही एक दिन उसकी सास उससे बोलती है सलोनी बहू, जराइधर तो आ हाँ माजी, बोलिए कल मेरी छोटी बहन बिल लवा रही है और वो कुछी दिनों के लिए यहीं हमारे साथ रहेगी तो उसकी खातिर्दारी में कोई कसर नहीं रहनी चाहिए हाँ जी माजी, वो मैं कह रही थी कि आप कमरे में चलती तो मैं आपके दबा देती जोर से हाई राम, क्या दबाएगी मेरा तू? अरे पैर माजी पैर दबाजी थी आपके आरे निकमी तो पूरा बोला करना इसी तरह अगले दिन निम्मो की बहन बिल्लो आती है और अपनी बहन निम्मो के गले लग जाती है थोड़ी देर बाद सलोनी वहाँ चाय नाश्ता ले कर आती है और उन्हें सर्फ करती है और वहाँ से निकल जाती है कुछी देर बाद बिल्लो अपनी बहन से कहती है हाई जी जी बहुतो तो बहुत सुन्दर लाई है हाँ बहन यही है सुन्दर सी पोरी जिम्मेदारियों को इसी ने सभाल रखा है मैं तो वह सब अराम करती हूँ अरे मेरी बहु तो एक नमबर की निकमी काम जो नलायक है पता नहीं पिछले जनम में मैंने कौन से पुन किये थे जो मिल जी इतनी अच्छी बहु आई है बिल्कुल सर्वगुण संपन है मेरी बहु सही कहा जी जी बिल्लो को उन दोनों का प्यार देखकर उनसे जलन होने लगती है और वो मन ही मन सोचती है बड़ी तारिफ कर रही है न अपनी बहु की देख रहे न एक दिन तेरी ये सारी तारिफ न नफरत में बदल दूगी तुम सास बहु की जोडी को अगर मैंने तोड ना दिया न तो मेरा नाम भी बिल्लो नहीं अरी जब मैं परेशान रहती हूं अपनी बहु से तो तुम्हें भी जी जी कोई हक नहीं है खुश रहने का फूट तो मैं दलवा कर ही रहूँगी ऐसे ही समय बीचता जाता है और बिल्लो दोनों सास बहु में फूट डलवाने की तरकीब सोचने लगती है और एक दिन निमो की तिजोरी से उसके कुछ जेवर चोरी करके सलोनी की अलमारी में रख देती है ऐसे ही कुछ दिन बाद जब निमो अपने तिजोरी खोलती है तो वो देखती है कि वहाँ उसका एक हार नहीं है और ये बात वो जाकर सभी को बताती है ऐसे में बिल्लो कहती है हाई जी जी मैं तो कहती हूँ सबके कमरे की तलाशी ले लो तबी सारा दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा नहीं ये साम मेरा परिवार है और मुझे मेरे बच्चों पर पूरा यकीन है और यहां तक की मुझे पता है कि तू भी ऐसी कोई हरकत नहीं कर सकती शायद मुझ से ही कोई गलती हुई होगी मैं दुबारा देख लूँगी पर मा जी वो हर तो आपको बहुट पसंद है आखिर आपकी मम्मी की निशानी है वो हाँ बहू कोई बात नहीं शायद मैंने ही कहीं इधर उधर रख दिया होगा मा जी अच्छी से याद कीजी आपने कहां रखा था ओ हो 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 बड़ी सा हान भूती दिखा रही है मुझे तो लगता है जी जी हार इसी ने चुराया है पसकर बिल लो तेरी इतनी हिम्मद कैसे हुई मेरी बहू पर जाम लगाने की मेरी बहू लक्षमी का रूप है समझी आज तो बोल दिया है और आज की बाद मेरी बहू के बारे में एक शब्द मत बोलना और अच्छे से जानती हूँ मैं जी जी ऐसे लड़कियों को ये मत बूल ये कोई अंचान लड़की नहीं है मेरे घर की बहू है और मेरे बेटे की बीवी समझी और मैं ये बिलकुल भी बरदाश नहीं कर सकती कि कोई मेरी बहू के बारे में कुछ भी बोल जाए बिल्लो गुसे में अपने कमरे में चली जाती है और ऐसे ही कुछ समय बीथ जाता है बिल्लो फिर से एक दिन अपने कमरे में बैठ कर उन्होंनो सास बहू के पीच फूट डलवाने के बारे में सोचने लगती है और खुद से बाते करते हुए बोलती है इस बेज़ती का बतला तो मैं लेकर रहूगी अब बहू इतनी प्यारी हो गई कि उसके लिए अपनी छोटी बेहन को सुना दिया ना जी जी ना ये तो मैं कभी नहीं सहोगी अब तो मुझे कोई भारी कदम उठाना पड़ेगा ऐसे ही कुछ दिन बाद आधी रात को जब सभी लोग सो रहे होते है तो बिलो चुपके से उठकर और निमो के कमरे में जाकर उसके सारे जेवर चुला लेती है और सलोनी के कमरे में रखती है तबी अचानक सलोनी लाइट आन कर देती है और वहां निमो सलोनी और आयुश सभी आ जाते है इस सब के बाद निमो बिलो को एक जोरदार तमाचा लगाती है और गुसे से उससे कहती है पिलो तू तुझे ये सब करने के क्या ज़र आती अरी कौन सी कमी रह गई थी मेरे प्यार में और अगर तुझे ये सब को चाहिए ही था तो मुझे बोल देती छी मुझे तो शरम आती है तुझे अपनी बहन कहते हुए माफ करना जीजी मैं अपनी जलन की आग में इतना ज़ादा जल गई थी कि मुझे लगा कि जैसे मैं अपनी बहुसे खुश नहीं रहती वैसे किसी को भी खुश रहने का हक नहीं है इसलिए मैंने ये सब किया मुझे माफ कर दीजी अच्छा तो तो ने ये सब कुछ इसलिए किया तो मैं भी कहें देती हूँ कि तू भी अगर ऐसे ही सब को परेशान करेगी ना तो खुद भी कभी खुश नहीं रहेगी अरे तू दूसरों का भला नहीं कर सकती तो कम से कम उनका बुरा भी तो मत कर और अगर तो ये बात अच्छे से समझ जाएगी ना तो खुद भी ना तो कभी परेशान रहेगी और ना तुझे कोई दुख होगा इस तरह बिल्लो को अगले ही दिन अपने बहन के घर से जाना बढ़ता है इसी तरह कुछ समय बीच चाता है और निम्मो अपने परिवार अपने बेटे और बहु के साथ हसी खुशी फिर से रहने लगती है दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताए कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा